हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nissan Magnite facelift के बारे में। आपको क्या कुछ खास, क्या कुछ नया देखने को मिलेगा, ऐसा भी मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकॉन दबाना ना भूले ताकि हमारी वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। निसान ने अपनी Magnite facelift भारत में लॉन्च कर दी है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करें Nissan Magnite facelift का किससे मुकाबला होगा। तो दोस्तों, भारतीय बाजार में Nissan Magnite facelift का मुकाबला Maruti Brezza, Toyota Taisor, Hyundai Venue, Kia Sonet, Maruti Fronx और महिंद्रा XUV तीन एक्सो से रहने वाला है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, निसान अगले कुछ ही महीनों में अपने इलेक्ट्रिक कार लाने वाला है। अब दोस्तों, इस मैग्नाइट के लुक के बारे में बात करते हैं। आपको नई Magnite facelift के design में काफ़ी बदलाव देखने के लिए मिल जाएंगे। नया फेस और क्रोम इंसर्ट दिया गया है। वहीं कार को नया लुक देने के लिए उसके एलिमेंट्स को बदला गया है। तो दोस्तों, अब आप ही लोग बताएं कि आपको इस कार का नया लुक कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। अब बात करें features की तो दोस्तों, आपको इसमें 360 degree camera, wireless phone mirroring, driver की सीट के लिए ऊंचाई समायोजन, powered mirror, HEPA, air filter, LED headlamp और LED DRLs जैसे features दिए गए हैं। इसी के साथ इसमें नया आई की दिया गया है, जिसकी वजह से दोस्तों आप 60 मीटर की दूर से इसके इंजन को स्टार्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ में आपको इसमें बाई फंक्शनल प्रोजेक्टर के साथ auto LED lamp, auto dim frameless cooled glove box, front armrest, 336 से 540 लीटर बूट स्पेस और 19 पल्स यूटिलिटी स्टोरेज जैसे features दिए गए हैं। आप लोग देख ही सकते हैं कि आपको बहुत सारे features दिखाने को मिलने वाले हैं। अब बात करते हैं दोस्तों Nissan Magnite facelift के सेफ्टी features के बारे में। तो दोस्तों, निसान की कार में सेफ्टी काफ़ी हद तक बेहतरीन देखने को मिलती है। इसमें दोस्तों आपको EBS के साथ ABS भी देखने मिल जाएगी और आपको traction control system, hill start assist, hydraulic brake assist, reinforced body structure, door pressure sensor और ग्रेविटेशनल सेंसर मिल जाएंगे। और दोस्तों, आपको इसमें छः एयर बैग्स, सभी सीट के लिए seat belt reminder, ISOFIX child seat anchorages, high speed alert system जैसे सेफ्टी features से लैस किया गया है इस कार को। तो चलिए अब बात करते हैं Nissan Magnite facelift engine के बारे में। तो Nissan Magnite facelift में आपको 1.0 लीटर पेट्रोल ना और 1.0 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन दिया गया है। इसका 1.0 लीटर ना पेट्रोल वाला इंजन 71 भप और 96 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करके देता है। वहीं अगर बात करें 1.0 लीटर टर्बो पेट्रोल वाला इंजन की तो आपको 99 भप और 160 newton metre peak torque generate करके देता है। यह इंजन 6 स्पीड MT या फिर CVT गियरबॉक्स के साथ जुड़ा हुआ दिखाने मिल जाएंगे।
अब सबसे खास बात करते हैं कि क्या होगी इसकी कीमत। तो दोस्तों Nissan Magnite facelift को छः वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, जिसकी कीमत आपको छः लाख से बारह लाख तक दिखाने मिल जाएगी। अगर आपको जानना ही कि कौन से वेरिएंट की क्या कीमत है तो दोस्तों आप लोग डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।